इसलिए आपको बताया था लास्ट क्लास में एक्स क्लास में वाट विल्वी है इस्ट एलेक्ट्रानिक कंफिग्रेशन को पढ़ने से पहले कुछ बैसिक चीजे मैं जो आप लोगों को बता चुका हूं उसको जरूर जाकर देखेगा इसमें लोगों ने गाइस क्या पढ़ा सबसे पहले आप लोगों को मैंने बोर्ष मॉडल समझाया था कि बोर्ष मॉडल में किस तरीके से हम लोग एलेक्ट्रान जो है वो ट्रैवल कर रहा होता है कौन ओर्बिट होते हैं कौन और लोगों को क्वांटम नंबर के बारे में बताया जिसमें हम लोग एस पी डी एफ sub orbitals को जान चुके हैं और कौन से orbitals में कौन से quantum number पे क्या क्या चीज़ें होती हैं ये भी हम लोग जान चुके हैं S में कितने electrons भरते हैं P में कितने, D में कितने, F में कितने ये भी हम लोग previous classes में समझ चुके हैं ठीक हैं तो before learning discuss, इस class को समझने से पहले आप लोग ज़रूर पीछे के दो वीडियो देखें जिसमें बोर्स मॉडल और quantum number के बारे में बताया गया है ताकि आप लोगों को बहुत आसानी से configuration के बारे में क्या हो समझना है, clear हैं तो चलिए आज class start करते हैं और मैं यहाँ पास अपने आपको कर देता हूँगा अब ताकि आप लोग लेक्चर को बहुत अच्छे से समझ सकें गाई तो electronic configuration से हम लोगों को बहुत सारी चीजें पता से लेंगी, ठीक हैं जैसे हम लोग तो जो इसके बाद हम लोग जो classes पढ़ेंगे क्लास पे स्टार्ट, ओके तो सबसे पहली चीज कि electronic configuration को किस तरीके से हम लोग यूज करेंगे, सबसे पहले तो हम लोगों को इससे charges पता चलता है 21 element में कितने charges जैसे sodium पे मैं लिखता हूँ गाइस plus charge, तो ये plus charge आया कैसे, तो ये जानने के लिए हमको electronic configuration आना चाहिए, तभी ये बनेगा अगर मैं बुलता हूँ कि chlorine पे minus charge आ रहा है, तो ये minus क्यों आ रहा है है ना, magnesium पे 2 plus क्यों आ रहा है, तो ये सारी चीजे हम लोग जो है, electronic configuration की help से आसानी से समझ सकते हैं, ठीक है चलो, तो previous class का कुछ जो basic चीजे हैं, जो हम लोगों को ध्यान रखनी चाहिए, वो मैं अभी आप लोगों को समझा देता हूँ, ठीक है, तो हम लोगों ने पढ़ा था कि N, जो है वो बताता है number of orbitals, को आप लोगों को याद होगा, तो N की value जब 1 थी, तो आपको याद होगा कि वहाँ पास किवल S orbital होता है N की value जब 2 आती है तो वहाँ पास S के साथ साथ P orbital आ जाता है, वेन N की value 3 होती है, तो यह हो जाता है, S, P, D और N की value जब 4 होती है तो it becomes S, P, D, and F, I hope आप लोगों को याद होगा that means क्या कि 1 में क्या आएगा S, ठीक, फर्स्ट और्बिटर में क्या आएगा आपके पास, S आएगा लेकिन, सेकेंड और्बिटर में पहुंचते ही 2S, 2P, 3S 3P, 3D 4S, 4P, 4D, and 4F, समझ्यार है ना, अब इसको, जब भी हम लोग electronic configuration करते हैं, तो वहाँ पास एक rule हम लोग यूज करते हैं, जिसको हम दोलते हैं, N प्लस L रूल कौन सा रूल बोलते हैं, गाईज N प्लस L रूल और ये रूल होता है energy level को बताने वाला that means क्या, कि जिसकी energy कम होगी, जिसका N प्लस L कम होगा, उसमें आप electron पहले fill करते हो, I repeat my words, कि जिसमें N प्लस L की value क्या होगी, कम होगी, उसमें हम electron क्या करते हैं, गाईज, पहले fill करते हैं मैं फिर से repeat कर रहो हैं, एक last बार कि जिस orbital में N प्लस L की value less होगी, उसमें हम electron पहले fill करेंगी, अगर equal energy आ गया, मान लो N प्लस L की value क्या आगी, equal तो जो पहले आता है, हम उसमें electron पहले fill करेंगे, समझना रिवात तो हभी हम लोग इसी तक, यहां तक देखेंगे, और generally हम लोग यहां तक work करेंगे, 4S तक 4S तक हम लोग देखेंगे यहां पास, कि किस तरीके से किसमें electron पहले भरा जाएगा तो हमारे पास हैं भई, बहुत सारे orbitals, तो मैं यहां पास इसको कर देता हूँ erase, और यहां पे मैं लिखता हूँ guys, N ठीक हैं, यहां पे मैं लिखता हूँ N, यहां पे मैं लिखता हूँ L और हम लोग यहां पास total क्या निकालेंगे N, प्लस L, जिससे आपको पता चलेगा कि पहले electron किसमें fill करना है ठीक हैं, और इस N, प्लस L को rule को follow करते हुए आपके जो एक scientist थे जिनका नाम था guys, आफ बाउ, ठीक है, नाम याद रखना above, तो above principle यही बोलता है कि जिसकी energy कम होगी उसमें electron आप पहले fill करते हो और वो किस पे based है तो आपके N, प्लस L पर based है, ठीक है चलिए, तो हम लोगों को मालूम है क्या पता है बई कि first volume में कितने orbitals हैं किवल S, तो क्या हो जाएगा आपके पास 1S, 1S के बाद हमने देखा कि 2 में क्या क्या है, S भी है, 2 में P भी है, फिर 3S 3P, 3D ठीक है 3D 3D के बाद क्या जाएगा, 4S फिर क्या आता है, 4P and so on खेर अपने को अभी तक, अभी तो यही तक का का काम है, आगे पिर जब आप जब मैं 11 का सिलेबस स्टार्ट करूंगा, तब हम लोग आपस और डिटेल में इसको समझने वाले हैं ओके, सो अभी हमारा फोकस होगा, कि हम लोग element number 20, that means calcium तक के electronic configuration हम लोगों को करना आना चाहिए और मैं बोलता हूँ, आप लोगों को कहां तक याद रखना है, जिंक तक हम लोग करेंगे अभी, ठीक है जिंक तक का electronic configuration आपको अच्छे से आना चाहिए और इसमें कुछ exception है, जैसे chromium and copper, तो इसको मैं तब बताऊंगा जब 11 का सिलेबस हम लोग स्टार्ट करेंगे अभी हमारा 9 का सिलेबस देरे-देरे cover हो रहा है, जिसमें हम लोगों ने previously mole concept, molecular mass number of moles, यह सारी चीज़े study कर ली, ठीक है इसके बाद जैसे 9 का सिलेबस complete होगा we will go for the 10th, fit 11, fit 12 इस तरीके से हम लोग देरे-देरे relate करते होए सारी चीज़ों को study करते चलेंगे, okay guys आई हो आप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा और एक चीज़, जो topics ऐसा होगा जो 9 में भी है, 10 में भी 11 में भी है, 12 में है, अगर useful है, तो उसको हम लोग वही पास कतम भी कर देंगे तो चलिए, अब ध्यान से देखते जाएगा, तो सबसे पहले चीज़ यहाँ पस दिख रहा है आप लोगों को 1S orbital, सबसे पहला orbital कौन सा है 1S, अगर आपने previous classes में देखा होगा, तो S जो है, S orbital के लिए L की value होती है, 0, P के लिए कितनी होती है 1, D के लिए कितनी होती है 2, और F के लिए कितनी होती है 3, तो यह मैंने previous class में आपको बताया था और जो यहाँ पस लिखा होता है यह 1, 2, यह क्या है वही तो number of orbitals है, जिसको principal quantum number बोलते है, that means जो number यहाँ पर दिख रहा 1, 2, 2 चीक है, यही आपका N की value हो जाएगी 3, 3, 3, 4, 4 समझ में आया, अब बात है यहाँ पर S की, S की value भी हम लोग क्या करते है यहाँ से put कर लेते है चलिए, so S है तो S के लिए L की value 0, यहाँ पर भी 0 यहाँ पर 1, 0 1, 2 और 0, और यहाँ पर क्या आगया 5, समझ में आ रहा है ना आप इसको ध्यान से देख रहे हो तो आपको एक trend समझ में आ रहा होगा कि सबसे पहले देखो, इसके सबसे energy कम है ध्यान से देखना ठीक है आप देख पा रहे होगे, कि जो आपके पास 1S orbital है कौन सा orbital है जो, 1S orbital है उस 1S orbital की value एक सेकेड सबसे कम है, ना 1S orbital जो आपको दिखाई दे रहा होगा उसकी value क्या है, सबसे less है that means आप जब भी electron fill करोगे सबसे पहले किस में fill करोगे, 1S में उसके बाद दिख रहा है 2, ये भी सबसे कम है उसके बाद सबसे कम कौन सा है, 2S तो 1S के बाद किस में fill होगा, 2S में 2S के बाद देख रहे हो कि 2P और 3S की values क्या है, same तो अभी मैंने आपको बताया था कि when energies या N प्लस L की value same होगी तो जो पहले आता है तो 2P पहले आता है कि 3S तो obviously क्या पहले आता है आपका 2P तो हम किस को पहले fill कर देंगे, 2P 2P के बाद आगे बढ़ेंगे तो 3S ही आएगा अब 3S के बाद guys आपको ध्यान देना है यहाँ पास 3P की value भी 4 है और 4S की value भी क्या है, आपके पास 4 तो जो पहले आता है, पहले कौन आएगा guys आपका 3P तो पहले किस को fill करोगे आप 3P को अब 3P के बाद क्या भराएगा, 4S और 4S के बाद आपके पहले देखो कि यहाँ पे 2 values फिर से सेम है जिसमें 3D पहले आता है, 4P बाद में इसने पहले किस को fill करोगे आप 3D को और 3D के बाद क्या fill होगा आपका 4P and so समझ में आया, तो यह है आपका क्या electronic configuration का trend की किस तरीके से आप electronic configuration fill करोगे अब सबसे important चीज़, जहाँ पास confliction आया, जहाँ पास changes आया, उसको एक बार गौर कर लेते हैं, तो क्या गौर कि हम लोग ने, कि 3P तत तो आपका as a tease है 1S के बाद 2S, 2S के बाद 2P 2P के बाद 3S, 3S के बाद 3P बट 3P के बाद हम लोग किस को fill करते हैं 4S को, यही आपको जहाँ रखना है 3P के बाद क्या fill होता है guys, आपका 4S fill होता है, और 4S के बाद भी जब electron fill बचा रहेगा तो हम किस में fill करेंगे, 3D में fill करेंगे, I hope आपको समझ में आ गया होगा, अब one more thing आपको याद रखना है कि S में कितने maximum electron fill कर सकते हो बई, 2 P में 6 D में कितने, 10, और F में कितने fill कर सकते हो आप, 14 तो यह बाद भी आपको ज्यान में रखने हैं, समझ में आया तो चलिए, इस trend को हम लोग follow करते हुए, अब electrons को क्या करेंगे guys, हम लोग fill करेंगे, तो इस वाले part को मैं कर लेता हूँ, यहां से copy ताकि हम लोग next page बे ले जाके इसको कर देते हैं, यहां पास paste कैसे paste करते हैं बई चलिए, यह आ गया हमारा पिछले page से सबसे पहले example मैं ले लेता हूँ, यहां पास sodium का, अब आप लोगों को मैंने starting में भी बोला था हूँ, कि at least 30 तक के atomic number with atomic mass आप लोगों को याद होने चाहिए, तो याद होना चाहिए, ठीक है, सबसे पहले मैंने क्या ले लिया यहां पास, sodium अब आप लोगों को सभी को पता होना चाहिए, कि sodium का atomic number कित्ता होता है 11, अब भरना है, देखो द्यान से अगर आपने बच्पन में पढ़ा होगा थोड़ा बहुंस तो हम इसको 281 करके फिल कर देते हैं, लेकिन अब नहीं अब आप लोगों को नहीं करना है, चाहिए आप 9th में हो, चाहिए 10th में हो, किसी भी class में हो आपको ऐसा configuration नहीं करना है ज्यान रखेगा, तो कैसे करेंगे बई तो सबसे पहले orbital कौन सा आपके पास 1s, तो लेकर दिया हमने 1s, अब हमको मालूम है कि 1s में कितने electrons आप फिल कर सकते हो तो स में electron fits कर सकते हो कितने 2, तो मैंने यहाँ पर बर दिया, 1s पर क्या 2 अब 1s तो बर गया, हमारे पास electron है 11, बर दिया हमने कितने 2, बचा कितना हमारे पास, 9 अभी 9 आगे फिल होगा, तो उसके बाद कौनसा orbital दिख रहा है, आपको 2s उस पर किसके पहुँच होगा, आप 2s पर और 2s है, s में कितने बर सकते हो फिर से 2, हमने बर दिया 2 अब 2 प्लस 2 होगा, 4 अभी भी कितना बचा है, अपने पास, 7 तो कि total electron कितने है, हमारे पास, 11 तो अभी भी हमारे पास, 7 electron बरा होगा, 2s के बाद कहां पहुच जाओगे, आप 2p की तरफ, तो 2p पे हम भर सकते हैं, 6 electron, क्योंकि हमारे पास 7 है, हमने 6 फिल कर दिया, और 6 के बाद आप पहुच जाओगे, 3s पे, तो हमारे पास, कुल electron बचे है, 1, s में बचे हो, 2, लेकि बचे कितने है, 1, तो हम यहाँ पे कितना फिल कर देंगे, 1, और इस तरीके से आपका यह electronic configuration of sodium हो चुका है, अगर आप ध्यान से अगर देखना चाहोगे, तो हम यह देख पा रहे हैं, कि first orbital में कितने है, 2, second orbital यह दोनों मिला गए, तो 2 plus 6 कितने हो गए, 8, और third orbital में कितने ह 1, तो है configuration 281 वाला ही, बट जिस तरीके से आपको करना है, वो यह, समझ में आगया, चले, कुछ example और लेते हैं, तो और आप लोगों को समझ में आएगा, ठीक है, चले, इसको यही पर आभी मैं लगता हूँ, ताकि आप लोगों को concept समझ में आएगी, कर क्या रहे हैं लोग चले, अब देखेगा, कुछ और example लेते हैं, दूसरा element ले लेते हैं, तो और आपको समझ में आएगा, चले, देखेगा, मालो मैं ले लेता हूँ, यहाँ पास silicon, silicon का atomic number होता है, आपके पास कितना, 14, चलो, फटा फट से बढ़ते हैं, 1S पे कितना बराएगा, 2, बचगे 12, 2S पे हो गया, 2, और 2P पे हो गया, 6, कितने कतम हो गया, 10, बचा कितना, 4, 4 है, लेकिन आपन बर सकते हैं, 3S में 2, और अभी भी 2 बचा हुआ है, तो 3P में कितना बरा जाएगा, 2, देखो, 3S के बद किस पर बरना है, आपको, 3P पे, तो यह आपका हो गया electronic configuration, अब देखो, पहले orbital में कितना है, 2, second में कितना है, 8, और third में कितना है, guys, 4, तो आप लोग यहां से देख सकते हैं, समझाया है, चले, कुछ और example लेते हैं, चले, अब मैं एक example ले लेता हूँ, आपका थोड़ा बड़ा number ले लेते हैं, अपनी example ले लेते हैं, चलो iron का, iron का guys, atomic number होता है आपके पास कितना, 26, iron का atomic number कितना होता है, 26, तो चलो करते हैं, सबसे पहले कितना, 1s2, 2s2, और 2p6, देखो यहां करते ही हैं, हमारे पास 10 हो जाता है, तो 10 तक तो चलेगा, अभी भी 16 बचे हैं हमारे पास, अब 3s पे आ जाओ, 3s पे कितना होगा, 2, तो 10 और 2 होगा, 12, 12 और 6 कितने हो गया, 18, अब ध्यांच देखना, अभी भी 8 हमारे पास बचे होगे, हमारे पास 18 अभी तक खतम हो गया, अब देखो कि 3p के बाद किस पे भरना हैगा, 4s पे ध्यान लटना, 3p के बाद किस में भराएगा आपके पास, 4s में तो 4s में भर दिया, 2, अब देख इस तरीके से आपका ये electronic configuration of iron हो चुका है, समझ में आया बात, अब एक और चीज़, आपको थोड़ा से याँ पर basic चीज़ जाननी है, कि जब भी हम electron release करेंगे तो outer orbital, देखो, 3d वाला orbital inner है, लेकिन electron बाद में fill होता है, जाना नटा मैं फिर से repeat कर रहा हूँ, 4th orbital भाई, फ electron filling पहले किसमें होती है, 4s में बाहर वाले में, फिर अंदर वाले में, due to energy level, प्योंकि 4s और 3d के जो orbitals होते हैं, बहुत ज़्यादा नजदीक में होते हैं, बहुत ज़्यादा distance पे नहीं होता, इसलिए 4s के energy कम होती है, और 3d के energy क्या होती है, ज़्यादा, लेकिन ध्यान जब भी electron release होगा, तो पहले 4s से होगा, ना कि 3d से, clear है, आई होग आप लोगों को अच्छे से समझ में आयागा कि किस तरीके से electronic configuration आपको करना होता है, ठीक है, अब इसी electronic configuration के basis पे, next class में हम लोग सिखेंगे कि किस तरीके से आप valency, valence electron and charges जो है क्या कर सकते हो guys, find out कर सकते ठीक है, तो ये lecture तोड़ा सा हो गया आपका लेंदी, लेंदी in the sense 15 minute लगबख हो गया है, तो इसको हम लोग यही पास end करते हैं, next class में हम लोग क्या सीखने वाले हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया, next class में हम लोग सीखेंगे कि किस element में कितने charges होते हैं, कितनी उसकी valency होती है, कितने वो bond form कर सकता है, और balance electron भी हम लोग आपस देखेंगे, और charges मैंने बता दिया आपको, कि charges कब plus होगा, club minus होगा, ये भी हम लोग next class में सिखेंगे, तो आज के लिए बस इतना ही, thank you